मैंने कहीं भी नहीं देखा जो आज यहां देखनों को मिला दो साल से हम खड़े हैं इशा सतनाम जी सुपर स्पेस्टलिटी होस्पिटल में जहां पर आईज ओपरेशन किये गए हैं तो चलिए जानते हैं उनके क्या विचार है हेलो सर आपको शुब नाम क्या है सर और आप कहां से आए हैं की शेवा को देखकर मुझे एशा लगा कि अपने गाऊं की शेवा हूं है सब बोल गया मैं यहां शेवादार इतने बढया था हर्जुग हो ली करते हैं और इनका भॉट बहुत धन्यवाद चाहता हूं मैं इसा मैंने कहीं भी नहीं देखा जो आज यहां देखनों को मिला दो शाल से और सब बड़िया रहा हुआ यहां की ब्योस्ताओं को देखकर और अपने गाउं की ब्योस्ताओं कोई शही नहीं लगी मुझे इसलिए मैं यहां आया यहां देखकर मुझे ऐसा लग रहा है कि अपने आसपड़ा उसके कोई गरीब बेशाओं को यहां लाके उनका भी भला कर दूँ जो दरदर की ठोकर दूसा खाते हैं और परिशान रहते हैं दो साल से मैं यही चाहता हूँ और यही कामना चाहता हूँ यह सभ्लु घंदन शदगुयू आपका नाम लेके यही चाहता हूँ आपका यहां पर ध्यान कोन रख रहे हैं यहां सेवादार रहे हुआ बहुत बड़ी अध्यान रहे हैं और इन 팬u की वर वज़ेसे सब माता पिता अभी में हारे यही हैं वो तो जब आएंगे लेने आएंगे गारंटर जो हैं हमारी शेवादार जो हैं अभी यही कर रहे हैं हमारी गारंटर जब आएंगे लेने आएंगे जब से हम यहां आए हैं क्यार दर्स तारिक से तो यही शवाल लें आप शेवादार सेवा करके आपको क्या कुछ बेनिफिट मिलता है क्या कुछ मिलता है जो आप फ्री में सर्विस प्रोवाइड करवाते हैं इस तरह संगत की सेवा करना यह आपको इंस्पिरेशन कहां से मिली यह इंस्पिरेशन हमें हमारे गुरुजी से डक्टर गुर्मीत रामीम जी से मिली है जोने ने हमें सेवा करना सिखाया है कुछ बताएंगे यहां पर पैसा नहीं लिया जाता है द्वाजी आते यह और एनक फ़रेशन भी फर्य ओता तो चितने भी यहाँ पर पेशेंट्स आए हैं उनके साथ कोई उनके रिशिदार आए हैं या फिर आप ही सारी संभाल कर रहे हैं। इसका मतलब आप कहना चाहते हैं कि रजिस्ट्रेशन से लेके ऑपरेशन तक का जितना भी सब कुछ हो जाता है। फेसिलिटीज हैं यहाँ पर हर तरह की फेसिलिटीज पेशेंट को मिलती है यहाँ पर पेशेंट के लिए आते हैं तो किसी को किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं आती है। वो भी अस्चर्ज हो जाते हैं वी हमने ऐसी फैसिलिटी दुनिया में कहीं नहीं देखी, फ्री अफ कॉस्ट。 ऐसा फ्री युकास्ट दुनिया में कहीं नहीं मिलता, आप और कहीं देखों तो इतने दिन कोई इतनी सेवा नहीं करता है, कि इतनी अच्छी बिल्डिंग बेड्स सब मलू वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज जो भी आप देख सकते हो यहां आपको पता चल जाएगा जब आप यहां पेशन्स से मिलोंगे देखोगे तो आपको खुद मालम हो जाएगा यह कैम सर 12 सी 15 तक लगा है तो अपरेशन कब तक होंगे इसके देखो ऐसे है ना इस वर थोड़ा सा कोवेड नाइटीन की वज़ा से जो प्रेशन गौर्मेंट से की कुछ गाइडलाइन से हैं उसके हिसाब से चल रहा है देखो कब तक जो होता है गौर्मेंट की जरी तो उसके बाद उनका कोवी टेस्ट करवाया जाता है अगर उनका कोवी टेस्ट पोजटिव आजाता है तो उनको नहीं अगर नेगटिव होता है तभी उनको आगे अपरेशन के लिए हम वो करते हैं थैंक यू सो मच आपने हमें इतनी इंफोर्मेशन प्रवाइड करें थैंक यू